हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और हेल्दी होंगे। आप सबको मंजू त्यागी की राम राम। और आप सब कैसे हो मुझे कमेंट करके बताना। आप सबको मकर संक्रांति की भी शुभकामनाएँ। और मेरा कोई व्लॉग नहीं बना था, बीच में मेरा व्लॉग रुक जाता है क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ख़राब चल रही है, मेरा गला बहुत ख़राब है और मुझे सर्दी, जुकाम, खांसी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, बुखार भी आया है और मेरे कान भी चीस रहे हैं। तो आपको मेरी आवाज़ से भी लग जाएगा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तो इसलिए मैं व्लॉग नहीं गिर पाई थी कंटिन्यू। और अभी मेरी शादी के भी व्लॉग रह रहे हैं। तो यहाँ पर हमारा खाना नाश्ता हो चुका था और हम ये बुआ और मामा की बेटियाँ हैं, बहनें हैं, हम चारों, चाचा की बेटी भी है हमारी। तो हमने सोचा हमने किसी भी शादी में डीजे पर डांस नहीं किया है इकट्ठा, और हम सारी बहनें आज यहाँ पर आ चुके हैं और सभी की शादी भी हो चुकी है। तो हमने ये प्लानिंग बना ली कि हम डीजे पर डांस ज़रूर करेंगे। तो हमने काफ़ी देर डीजे पर डांस किया, फुल इंजॉय किया शादी को और बहुत मन लग रहा था। <clears throat> देखिए हमारे घर में ये लड़की की लास्ट शादी है, क्योंकि हम <clears throat> चार बहनें हैं, दो हमारे बुआ की बेटियाँ हैं, तो सभी की शादी हो चुकी है। और मोनिका की शादी हमारे घर में लास्ट शादी थी लड़कियों में। तो एक एक्साइटिंग थी बहुत ज़्यादा डांस करने की कि हम ज़रूर डांस करेंगे। देखिए डांस आए या ना आए डीजे पर तो सभी कर लेते हैं। तो हम सब डांस कर रहे थे और चढ़त होने में भी काफ़ी टाइम लगा, क्योंकि बारातियों ने बहुत ज़्यादा टाइम लगा दिया था चढ़त पर। तो हमने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया और हम डांस करते रहे। हमने बहुत सारे गानों पर डांस किया था। तो मैंने म्यूजिक हटा दिया है क्योंकि वीडियो में म्यूजिक नहीं रख सकते हैं, वो आ जाता है, कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। और ठंड भी काफ़ी थी, आपको पता है। और शादी के व्लॉग होने के बाद मैं आपसे एक वीडियो में बात करने वाली हूँ। मैं आपको बताऊँगी कि हमारी शादी किस तारीख की थी। और देखिए मेरे व्लॉग अभी तक शादी के ही चल रहे हैं क्योंकि मेरी वीडियो अभी ख़त्म नहीं हुई है। शादी में मैंने एक भी व्लॉग नहीं डाला था क्योंकि देखिए शादी में टाइम नहीं मिलता है और उसके बाद ठंड ज़्यादा बढ़ गई और कभी बच्चों की तबीयत ख़राब, कभी हमारी तबीयत ख़राब, तो मैं धीरे धीरे करके एडिट करने में भी टाइम लगता है और वीडियो जोड़ने में भी टाइम लगता है। और देखिए मुझे चुपचाप चोरी छुपे ही वीडियो एडिट करनी पड़ती है क्योंकि पसंद नहीं है किसी को, सबके सामने नहीं एडिट कर सकती। तो वो ही है, घर को से छुपा कर ही एडिट करती हूँ, तब मैं डालती हूँ।
तो इसलिए मुझे पूरा सपोर्ट और टाइम भी नहीं मिल पाता है। ये इसी कारण मेरी वीडियो लगातार नहीं जा पा रही है। तो आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको हमारा डीजे पर डांस कैसा लगा।
तो हमारा डांस हो चुका है और अब हम थक चुके हैं और आकर बैठ गए हैं। तो हम पी रहे हैं कॉफ़ी, आप भी हमारे साथ कॉफ़ी पी लीजिए। और हम इंतज़ार कर रहे हैं कि कब चढ़त पूरी होगी। तो यहाँ पर आ चुके हैं ससुराल वाले, तो उनसे कर रहे हैं बातें। तो मोनिका भी तैयार होकर आ चुकी है पार्लर से और हम मोनिका से मिलने चले गए हैं उसके रूम में। अब हम मोनिका के पास ही बैठ जाएंगे क्योंकि अभी चढ़त आई नहीं है, चढ़त होने लग रही है और मोनिका पार्लर से तैयार होकर आ चुकी है।
मुझे तो स- बारात तो आली मैंने सब देख ली बारात में मुझे लगा बिहाला तो हैं? मैं ना।
तो यहाँ पर मोनिका की फ्रेंड भी आई हुई है और हम सब भी पहुँच चुके हैं। तो सब फ़ोटो वगैरह खींच रहे हैं और देखिए अब हम आ चुके हैं चढ़त देखने के लिए। तो यहाँ पर चढ़त होती आ रही है और चढ़त ने भी बहुत ज़्यादा टाइम लगाया है। तो हम यहाँ पर दूल्हे के स्वागत के लिए खड़े हो चुके हैं। आरती करने के लिए मेरी भाभी भी आ चुकी है, लेकिन हमें काफ़ी देर यहाँ पर वेट करना पड़ा क्योंकि चढ़त आगे को आने का नाम ही नहीं ले रही थी। इतनी देर इन लोगों ने डांस किया, इतनी देर डांस किया कि हम खड़े खड़े भी हमारे पैर दुखने लगे और ठंड तो थी ही। तो यहाँ पर हम तो मैंने वीडियो बना ली है चढ़त की। देखिए ये गेट पर आकर खड़े हो चुके हैं, लेकिन इन्होंने दूल्हे को नहीं उतरने दिया है और हम यहाँ पर कर रहे हैं वेट खड़े हुए।
अभी भी दूल्हा <clears throat> गेट पर नहीं आया है, अभी भी चढ़त ही हो रही है, क्योंकि ये लोग डांस से रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं और उतरने ही नहीं दिया इन्होंने। देखो दूल्हा उतरने के लिए खड़ा है, लेकिन दूल्हे के जो फ्रेंड होते हैं और फैमिली वाले, गांव वाले, जो कुछ भी है, इन्होंने उतरने ही नहीं दिया दूल्हे को। और बहुत लेट तक हम गेट पर ही खड़े रहे, बहुत इंतज़ार कर रहे हैं कि दूल्हे का टीका किया जाए, आरता किया जाए। तो ये वीडियो तो मेरी यहीं तक है। अगली वीडियो में भी आपको आगे की रील दिखाऊंगी। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। और मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है, मुझे अच्छे से एडिटिंग नहीं की जा रही है क्योंकि मेरा गला बहुत ज़्यादा ख़राब है। और मुझे कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसी लगी। तो मैं आपको मिलूँगी अगली वीडियो जोड़ के बनाऊँगी, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना, और ना अच्छी लगे तो भी वीडियो को देख लेना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। राम राम।